नमस्कार friends, peacefull home and environment channel में आप सबकी स्वागत है और मैं मिसेस धार। फ्रेंड्स, आज मैं आपको celosia प्लांट के बारे में बताएंगे। celosia एक बहुत ही खूबसूरत कलरफुल पौधा है, उसके फूल कलरफुल है और celosia की जो हाइब्रिड वैरायटी है उसके पत्ते ग्रीन होते हैं, लेकिन उसके जो देसी वैरायटी है वो उसके पत्ते भी बहुत सुंदर कलर विशिष्ट होते हैं। तो आप ये जो देख रहे हैं स्क्रीन में, ये हाइब्रिड वैरायटी की एक celosia पौधा है। इसके अलावा मेरे पास एक और है जो देसी वैरायटी की है। इसकी लंबाई काफ़ी ऊंचा तक होती है और इसके काफ़ी ब्रांचेस निकलती हैं, जिस वजह से ये देखने में ज़्यादा सुंदर लगती हैं। तो आज celosia प्लांट के बारे में पूरी जानकारी देंगे। उसके पहले अगर आप चैनल में नए फ्रेंड हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो अनुरोध है एक लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए जान लेते हैं। celosia एक बहुत ही खूबसूरत और अलग दिखने वाली फूल है। celosia की हाइब्रिड वैरायटी भी होती है और देसी वैरायटी भी होती है। 45 स्पेसीज में देखा जाता है। celosia की 45 स्पेसीज होते हैं और ये नेटिव है ट्रॉपिकल अमेरिका की। ढेर सारे कलर्स में ये फूल देखने को मिलती हैं। गार्डन को सजाने के लिए celosia एक बहुत ही अच्छी ऑप्शन हो सकती है। अगर 4, 6 या 10 पौधा आप celosia की रखते हैं गार्डन में तो आपकी गार्डन काफ़ी कलरफुल, काफ़ी सुंदर दिख सकती है। कई कलर में और कई तरह की शेप में ये पौधा देखने को मिलते हैं। ऐसे तो इसको cockscomb या celosia बोला जाता है। इसके साथ साथ वूल फ्लावर भी बोला जाता है। रेड, येलो, ऑरेंज, स्काई, ढेर सारे कलर्स में ये celosia देखा जाता है। अभी इसको पॉट में कैसे लगाए, आप चाहें तो इसको ज़मीन में भी लगा सकते हैं। ज़मीन में लगाएंगे तो बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो कर सकते हैं। और अगर पॉट में लगा रहे हैं तो इसकी मिट्टी वेल ड्रेन बनाना ज़रूरी है। एक भाग मिट्टी, एक भाग बालू और एक भाग compost लेके इसकी मिट्टी तैयार कर सकते हैं। मैं ऐसे ही तैयार की हूँ। उसके साथ थोड़ी सी बोन मील और थोड़ी सी नीम केक मैं मिलाई हूँ। बहुत ज़्यादा केयर या बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र celosia मांगता नहीं है, लेकिन थोड़ी सी अच्छी compost डाल के अगर इसकी मिट्टी बनाया जाए तो ये फूल बहुत अच्छे कलरफुल दिखते हैं। और पेस्ट अटैक इसमें काफ़ी होती है। आप देख रहे हैं इसके सारे पत्ते ख़राब हो गया है। कुछ दिन मैं इंसेक्टिसाइड यूज़ नहीं की थी। गार्डन में मैं इंसेक्टिसाइड प्रयोग कम से कम करना चाहती हूँ, इसलिए कुछ दिन मैंने इंसेक्टिसाइड प्रयोग करना बंद रखी थी, इसलिए इसके पत्ते में पेस्ट अटैक हुई और पत्ते खराब हो गए हैं। इसलिए आप अगर celosia को पेस्ट अटैक से सुरक्षित रखना चाहते हैं तो नियमित इंसेक्टिसाइड आप स्प्रे करते रहे। और ये पौधा जो है ये धूप वाली पौधा है, धूप में रखेंगे तभी ये बहुत अच्छे से ग्रो कर पाएंगे। इसलिए गार्डन की जिस जगह में धूप है उस जगह में इस पौधे को रखें। और रेगुलर फर्टिलाइजेशन, बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत इसको है नहीं। आप जब Potting mix बना रहे हैं उसमें आप अच्छी क्वांटिटी में compost डाल के Potting mix बना के ये पौधा लगा दीजिए। उसके बाद 10 से 15 दिन छोड़ के अगर सरसों की खली की तरल खाद आप डालेंगे तो ही इस पौधे के लिए काफ़ी है। और सरसों की खली की तरल खाद बनाने की सही तरीका क्या है, इसकी वीडियो मेरे चैनल में ऑलरेडी है, आप चाहे तो देख सकते हैं। और ये जो फूल है इसकी सबसे खासियत ये है, सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये फूल खिलने के बाद महीनों रहता है। एक महीने से ज़्यादा ये जो फूल आप देख रहे हैं ये एक महीने से ज़्यादा खिले हुए हैं। एक महीना, ये फूल खिलने के एक महीना बाद मैं ये वीडियो बना रही हूँ। और देसी वाली वैरायटी जो है वो डेढ़ महीने से ज़्यादा हो गया है। तो ये फूल जो है, इस फूल की खासियत यही है कि बहुत जल्दी ये ख़राब नहीं होते हैं, इसलिए गार्डन काफ़ी दिन तक कलरफुल रहते हैं।
और ऐसे तो इस पौधे की बहुत ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पानी का थोड़ा ख्याल रखिए। बहुत ज़्यादा पानी ये पौधा पसंद नहीं करते हैं, इसलिए मिट्टी सूखने के बाद, गमले की मिट्टी सूखने के बाद ही आप वाटरिंग करें तो अच्छा है। तो फ्रेंड्स, आप इतना कीजिए और celosia की खूबसूरती आपको मिलती रहेगी। तो फ्रेंड्स, आज इतना ही। नमस्कार।